तो यहाँ पर आपने ये अच्छी तरीके से कमर दर्द के लिए रिलैक्स करना है। एक हाथ से किसी से कराना है क्योंकि ये आप खुद नहीं कर पाएंगे, और ये मसल्स जितनी रिलैक्स होंगी उतना ही आपको कमर दर्द में उतना ही जल्दी आराम आएगा। आपने हल्के हल्के पूरा टेल बोन तक आपने रिलैक्स करना है। ये टेल बोन है और टेल बोन तक आपने रिलैक्स करना है। पूरे कमर हाथ से आपने पूरी स्पाइन को, पूरे कमर के हिस्से को रिलैक्स करना है। और ये कूल्हे की हड्डी है, ये कूल्हे के जॉइंट है, यहाँ साइटिका पॉइंट होता है। यहाँ आप प्रेस करेंगे तो ये पूरे पैर में दर्द जा जो जा रहा है उसके लिए समाधान है। मैं बताऊंगा आपको क्या करना है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि एक पैर को ऊपर की तरफ उठाना है, होल्ड करना है छः सेकंड के लिए। फिर दूसरे पैर को हम उठाएंगे, छः सेकंड के होल्ड करने की करेंगे, फिर दोनों पैर को एक साथ करेंगे। तो सबसे पहले हम एक पैर को ऊपर की तरफ उठाते हैं और यहाँ पर छः सेकंड का होल्ड करेंगे। ये पैर बिल्कुल सीधा बना रहेगा, हाथ है ना बिल्कुल नॉर्मल रहेगा। ये हाथ सपोर्ट के लिए आपने यहाँ पर जरूर रखना है। छः सेकंड का होल्ड, एक दो तीन चार पाँच छः, और धीरे धीरे रिलैक्स कर देना है। फिर दूसरा पैर उठाना है आपने, छः सेकंड का होल्ड करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर धीरे धीरे नीचे करेंगे। फिर दोनों को एक साथ अगर आप कर सकते हैं, लेकिन ये ध्यान करना इसका पूरा प्रेशर आपके बैक पर जा रहा है, तो यहाँ पर हाथ को सपोर्ट जरूर देना। एक दो तीन चार पाँच छः, और फिर धीरे धीरे रिलैक्स। तो ये प्रोसेस फिर एक बार पहले पहले पैर से छः सेकंड की, और फिर दूसरे पैर से छः सेकंड की, फिर दोनों पैरों से छः सेकंड के लिए, एक दो तीन चार पाँच छः। अगर आपको बहुत ज़्यादा कमर दर्द है तो इसको हम तीन से चार बार दोहराएंगे, लेकिन आप किसी के साथ ही करिए, क्योंकि इसका सीधा सीधा लिंक आपके इस, इस पर इस यहाँ पर जहाँ आप बेल्ट बांधते हैं, आप कोई नाड़ा बांधते हैं, आप कोई स्टाइल, आप इलास्टिक लगाते हैं, है ना, तो उस जगह पर इसका असर पूरा पूरा आता है और यहीं से हमारी स्लिप डिस्क, बल्ज, हर्निएशन जैसी समस्याओं का की शुरुआत होती है। ये हमें ध्यान करना है कि यहाँ ये रिलैक्स होना बहुत ज़रूरी है। आपकी टेल बोन से लेकर आपके लंबर तक का एरिया रिलैक्स हो, इसमें कोई भी किसी भी तरीके की समस्या ना हो, हमने ये ध्यान करना है। तो इस तरीके से इसको रिलैक्स करेंगे और इसको आप तीन से पाँच बार दोहरा सकते हैं। ये तीनों, पहले इसको करिए, फिर दूसरे पैर को करिए, फिर दोनों को एक साथ करिए, है ना। तो ऐसे हम एक एक कर कर पांच बार तक इसको लेके जा सकते हैं। और बहुत ज़्यादा बैक पेन है, मैं बार बार कह रहा हूँ, तो आप किसी के सपोर्ट से ही इसका अभ्यास करेंगे। तो ये कमर दर्द के लिए बहुत अच्छे एक्सरसाइजेज हैं। इन एक्सरसाइज को अगर आप लगातार करते हैं तो आपकी बैक बहुत अच्छी मजबूत हो सकती है और आने वाले समय में आप देखेंगे कि आपको जो बैक की समस्या है उनमें तुरंत आपको आराम आ जाएगा। इस तरीके की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन जरूर दबाइए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।